नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का Manoj study centre YouTube channel पे। इस नंबर से है और यहाँ पर देखिए आपको जवाब देना है। एक आयताकार कालीन का क्षेत्रफल 120 वर्ग मीटर है और परिमाप जो है 46 मीटर है, इसके विकर्ण की लंबाई क्या होगी? देखिए पहले तो क्वेश्चन को आपको ध्यान से समझना है, पढ़ना है, फिर से आपको तेजी से लगाना है। देखिए आयताकार कालीन, आयताकार यानी इस तरीके का आपका आयत का शेप बनता है। क्षेत्रफल दिया गया है, इसकी लंबाई एल है, मान लेते हैं चौड़ाई बी है। अगर हम क्षेत्रफल की बात कहेंगे तो आप कहेंगे एल इंटू बी होगा और यही क्षेत्रफल हमें दिया गया है 120 वर्ग मीटर। परिमाप क्या होता है? परिमाप होता है टू एल प्लस बी होता है, दोनों भुजाओं के योगफल गुणे दो होता है ना परिमाप। तो यहाँ पर टू एल प्लस बी और ये बराबर दिया गया छियालीस के, इससे आप काट सकते हैं तो ये आपका आ जाएगा L plus B, L plus B बराबर आपका आ जाएगा तेईस, ठीक है ना। एल प्लस बी आपको अब विकर्ण की लंबाई पूछा है, इसके विकर्ण की लंबाई आप जानते ही होंगे विकर्ण की लंबाई क्या होगी। इसके जो विकर्ण की लंबाई आपकी होगी रूट एल स्क्वायर और प्लस का बी स्क्वायर होगा, है ना, ये आपका होगा। तो सबसे पहले देखिए ध्यान देना है आपको कि यहाँ पर हमें एल और बी दिया गया है, ये हमको पता है, साथ में हमको ये भी पता चल गया है। अब हमको under root L square B square कैसे निकलेगा, तो सबसे पहले हमें इसको स्क्वायर कर देते हैं, दोनों तरफ स्क्वायर करेंगे एल प्लस बी बराबर तेईस को, तो यहाँ पर आपका आ जाएगा एल स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर प्लस का टू एल बी प्लस का two L B, A plus B का होल स्क्वायर का फार्मूला लगा देंगे और तेईस का स्क्वायर सभी को पता है पाँच सौ उनतीस होता है। अब हम आपसे कहेंगे एल स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर अब प्लस का टू एल और बी हमको पता है एक सौ बीस है, यहाँ पर एक सौ बीस रखेंगे बराबर पाँच सौ उनतीस लिखेंगे और ये होता है कितना, एक सौ बीस का दुगना होता है दो सौ चालीस, यानी एल स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर बराबर आपका दो सौ चालीस इसमें माइनस कर देंगे तो कितना आएगा, दो सौ चालीस इसमें माइनस कर लेंगे ना तो आपका आंसर आ जाएगा दो सौ चालीस, इसी में माइनस कर लीजिए तो यहाँ पर आएगा नौ, बारह में चार गया आठ और चार में दो गया दो, यानी दोस्तों यहाँ पर यह आपका आ गया। अब अगर हम आपसे कहें रूट ले लीजिए, दोनों तरफ रूट ले लेंगे ना, रूट ले लेंगे ना तो यही वैल्यू आपकी हो जाएगी सत्रह, कितनी हो जाएगी सत्रह। तो विकर्ण हमारा होता क्या है, under root L square B square होता है, जो कि विकल्प नंबर यहाँ पर डी नंबर क्या होगा आपका राइट आंसर आपका हो जाएगा। कैलकुलेशन थी और कुछ नहीं थी, उम्मीद है समझ गए होंगे। अब हम आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए सत्ताईस नंबर, सत्ताईस नंबर देखिए पूछा गया है, यदि समीकरण बीस एक्स प्लस पाँच वाई प्लस ग्यारह बराबर जीरो और पचास एक्स माइनस के वाई माइनस नाइन बराबर जीरो का कोई समाधान नहीं है तो के का मान क्या होगा। देखिए कोई समाधान का मतलब है उस इस मतलब कोई हल नहीं है, और कोई हल नहीं है इसके लिए हमने कंडीशन आपको बताया है A one upon A two बराबर B one upon B two Not equal C one upon C two, ये होता है जब कोई हल नहीं होता है है ना। ये कंडीशन आपको याद होनी चाहिए, कोई हल नहीं का। और यहाँ पर के का मान तो सिर्फ आपको इसी से निकलेगा, ए और बी सी, ये तो बराबर नहीं है तो ये तो सॉल्व भी नहीं होगा। तो हमें सिर्फ फोकस करना है A one upon A two बराबर B one upon B two को। तो यहाँ पर देखिए ए वन की वैल्यू यहाँ पर कितनी है, ए वन की वैल्यू यहाँ पर कितनी दी गई है पचास, तो लिखेंगे पचास पहले वाले समीकरण में। यहाँ पर ए टू की वैल्यू क्या है, यहाँ सॉरी यहाँ पर बीस है, यहाँ पर बीस थी, चलिए एक सेकेंड, हम्म, यहाँ पर देखिए ए वन, ए वन की जो वैल्यू आपकी दी गई है ना यहाँ पर कितनी है, यहाँ पर बीस है, बीस बटे ए टू की वैल्यू ये वाली होगी पचास बराबर बी वन की वैल्यू यहाँ पर पाँच होगी, अब बी टू की वैल्यू माइनस के होगी, माइनस का के, बस आपको सॉल्व कर लेना, आंसर आपका आ जाएगा। जीरो जीरो आप काट ही सकते हैं, है ना, जीरो जीरो काट लेंगे, माइनस का टू के, माइनस का टू के क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे, माइनस का टू के बराबर पच्चीस, तो के बराबर कितना आएगा, माइनस का साढ़े बारह, पच्चीस का आधा कितना होता है साढ़े बारह। तो विकल्प नंबर क्या होगा यहाँ पर, बी नंबर आपका राइट आंसर आपका हो जाएगा। आसान सवाल था, अगला सवाल देखते हैं। देखिए बेहतरीन सवाल है क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, यदि अल्फा और बीटा द्विघाती समीकरण ये आपका दिया गया है, मूल हैं, और हमसे मान इसका पूछ रहा है, टू अल्फा बीटा बटे अल्फा प्लस बीटा का। देखिए कैसे निकालेंगे, अल्फा बीटा इसके मूल हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो पहले हम निकालते हैं मूलों का योगफल, मूलों का योगफल होता है alpha plus beta. Alpha plus beta का हमने पढ़ा होगा, माइनस का बी अपान ए होता है। अल्फा प्लस बीटा क्या होता है, माइनस का बी अपान ए होता है। तो माइनस का देखिए ये ये वैल्यू आपकी रखेंगे ना, ये वाली, तो ये आपका माइनस होता है, तो माइनस यहाँ भी लगा हुआ है पहले, तो ये प्लस में आपका हो जाएगा। यानी कहने का मतलब ये आपका आएगा चार अंडर रूट पाँच माइनस का बी अपान ए, और ए की वैल्यू यहाँ कितनी होगी, पाँच प्लस अंडर रूट दो, ये आपकी हो गई अल्फा प्लस बीटा। हम आपसे कहेंगे अल्फा इंटू बीटा कितना होगा, तो आप कहेंगे सी अपान ए होता है, सी की वैल्यू ये है और ए की वैल्यू यही रहेगी। तो ये आपका आएगा आठ प्लस दो अंडर रूट पाँच और बटे में आपका रहेगा पाँच प्लस अंडर रूट दो, ठीक है ना। ये ये आपका आ गया अल्फा बीटा। प्रश्न में बोला गया टू अल्फा बीटा, यानी इसका डबल करिए, तो इसका डबल कर लीजिए टू अल्फा बीटा है ना, तो अल्फा बीटा यानी यहाँ पर आपका आएगा आठ प्लस दो अंडर रूट पाँच, है ना, टू इसमें दो से मल्टीप्लाई कर लेंगे ना बस, यहाँ पर आएगा पाँच प्लस अंडर रूट दो। अब बटे में अल्फा प्लस बीटा है, अल्फा प्लस बीटा आपकी ये है, तो ये आपका कितना है चार प्लस अंडर रूट पाँच और बटे में कितना आएगा पाँच प्लस अंडर रूट दो, ये तो कट गया ऐसे, है ना। अब आप क्या करेंगे, इससे दो कॉमन और ले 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 लीजिए। जब दो कॉमन ले लेंगे ना तो बाहर हमारा हो जाएगा चार, दो दो चार हो जाएगा ना मल्टीप्लाई करने पे, और अंदर क्या बचेगा चार प्लस अंडर रूट पाँच, और संयोग देखिए नीचे भी आपका चार प्लस अंडर रूट पाँच है, ये भी कैंसिल हो गया तो क्या बचा चार। तो इस प्रश्न का जो आंसर होगा विकल्प नंबर ए होगा। देखिए द्विघात समीकरण का सवाल था, कोई कठिन नहीं था, आसान था, बस आप अगर सवाल की लैंग्वेज समझ गए ना तो फिर आपका सवाल लग जाएगा। अगला सवाल देखते हैं, उनतीस नंबर है, लिखा हुआ है दो संख्याओं का मासा बारह है और उनका लासा बहत्तर है, इनमें से एक संख्या इतनी है, दूसरी संख्या क्या होगी। आपने पढ़ा होगा पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या बराबर लासा गुणते मासा, ये हमने आपको फार्मूला बताया है। और यहाँ पर देखिए एक संख्या दी गई है, मान लेते हैं चौबीस है, हमसे दूसरी संख्या पूछ रहा है और यहाँ पर लासा दिया गया है बहत्तर है, मासा है बारह, इस चौबीस को भी यहाँ पर भेज दीजिए, सेकेंड संख्या आपको निकालनी है, बहत्तर गुणे बारह लिखेंगे, बटे में आएगा चौबीस, बारह दूनी चौबीस, दो तिरका छः, दो छः का बारह, यानी छत्तीस इस प्रश्न का आंसर होगा, विकल्प नंबर होगा सी नंबर, उनतीस नंबर का राइट आंसर आपका सी नंबर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न देखिए लिखा हुआ है दो संख्याओं का, देखिए ये जो सवाल आपको कराने जा रहे हैं ये कई बार परीक्षा में पूछा गया है और कई एग्जामों में पूछा गया। इस सवाल को थोड़ा इंपॉर्टेंट समझिए, अच्छे समझिए कैसे लगाना है। देखिए सवाल को जैसे लैंग्वेज बोले ना वैसे आपको लगाना, ज़्यादा आपको एक्स्ट्रा दिमाग नहीं लगाना है। दो संख्याओं का लघुत्तम समापवर्तक महत्तम समापवर्तक का बयालीस गुना है, इसका मतलब जो लासा है ना, ये जो लासा है ना मासा का बयालीस गुना है, तो आप ऐसे लिख सकते हैं, कोई दिक्कत तो है नहीं, है ना। लासा जो है मासा का बयालीस गुना है, लासा और मासा का योग यानी लासा और मासा का जो योग है ये आपका दिया गया है छः सौ दो, है ना, ये आपका दिया गया है छः सौ दो के क्या है बराबर दिया गया है, इतना आप लिख लेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए, अब आपको क्या करना है, लासा मासा का हमें योग दिया है, अगर हम यही लासा की वैल्यू जो आपकी बयालीस एम है ना यहाँ पे रख दे, कोई दिक्कत तो नहीं है, तो यहाँ पर बयालीस रखेंगे और यहाँ पर एक एम और है तो तैंतालीस एम आपका हो जाएगा, तैंतालीस एम, एम मतलब मासा है बराबर छः सौ दो, है ना। इसको भाग कर लीजिए तो ये तैंतालीस चौदह, चौदह बार में घट जाएगा, है ना, चौदह का बयालीस छप्पन साठ, हाँ बिल्कुल सही है। तो कहने का मतलब मासा हमको पता चल गया कितना है, चौदह है, मासा हमको पता चल गया चौदह है। अगर हम आपसे लासा कहेंगे तो मासा गुणे था ना बयालीस, तो मासा तो आपको पता ही है चौदह गुणे बयालीस, तो कहने का मतलब लासा भी हमको पता चल गया है, लासा भी पता चल गया है और इनमें से एक संख्या हमको चौरासी पता है। दूसरी संख्या कैसे निकालते हैं, अभी हमने बताया था लासा गुणे मासा और जो जो संख्या दी हो उससे भाग कर देंगे तो दूसरी संख्या आपकी निकल आएगी। तो यहाँ पर बस आपको देखिए क्या करना है, लासा आपका कितना है, चौदह गुणे बयालीस था आपका, मासा की बात करते हैं चौदह था, एक संख्या आपकी चौरासी दी गई, भाग दे दीजिए, इससे आपकी दूसरी संख्या जो है आपकी निकल आएगी। चौदह कितना होता है, चौदह छंग चौरासी होता है, छः सत्ते बयालीस होता है और चौदह सत्ते अट्ठानवे होता है। अट्ठानवे देखिए कहाँ लिखा हुआ है, विकल्प नंबर आपका ए नंबर राइट आंसर आपका हो जाएगा। तो ये भी आसान सवाल था, उम्मीद है समझ गए होंगे। आगे बढ़ते हैं, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर जरूर करते रहिए। अगला देखिए यहाँ पर बताना है, एक बुनकर एक सौ पचास रुपये की कीमत पर दुकानदार को एक साड़ी बेचता है और 25% का लाभ प्राप्त करता है। दुकानदार 30% लाभ के साथ वही साड़ी एक ग्राहक को बेचता है। यदि बुनकर सीधे ग्राहक को साड़ी एक सौ अस्सी रुपये में बेचता है तो उसका लाभ परसेंट और ग्राहक को लाभ परसेंट कितना होगा। देखिए बुनकर है ना, बुनकर ने पहले एक दुकानदार को बेचा, है ना। बुनकर ने क्या किया, एक दुकानदार को बेचा, ठीक है, एक सौ पचास रुपये कीमत पे बेचा और इसके बाद यहाँ पर पच्चीस परसेंट का लाभ पर प्राप्त करता है। इसका मतलब एक सौ पचास की बेचने पर उसे पच्चीस परसेंट का लाभ होता है, ठीक है ना। तो बुनकर ने कितने खरीदा उसको छोड़िए, नहीं नहीं उसको निकाल लीजिए। ऐसा करिए, सबसे पहले आप ऐसा करिए कि देखो बुनकर जो है एक सौ पचास रुपये की और यहाँ पर पच्चीस परसेंट का लाभ प्राप्त करता है, तो पहले निकालते हैं सीपी का कितना परसेंट लाभ है, एक सौ पच्चीस परसेंट। एक सौ पच्चीस परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू एक सौ मतलब पच्चीस परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू क्या होती है, एक सौ पच्चीस बटे सौ कर देंगे ना, जितना लाभ होता है उसमें सौ में जोड़ देते हैं, तो सीपी में ही लाभ हानि गणना की जाती है। और यहाँ एक सौ पचास रुपये लिखा है ना, इसके बराबर कर लेंगे तो पहले हमको ये मालूम हो जाएगा ना कि बुनकर ने कितने रुपए की खरीदी थी, है ना। बुनकर ने साड़ी कितने रुपए की खरीदी थी, क्योंकि एक सौ पचास रुपये तो बेच ही रहा है ना, तो कम में खरीदा होगा, इसका मतलब एक सौ पचास से कम में खरीदा होगा। पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस होता है, पच्चीस छः का डेढ़ सौ होता है। इसको आप फ्रैक्शन से भी लगा सकते हैं, कई मेथड है, कोई इसमें दिक्कत नहीं है। चलिए यहाँ पर देखिए अब आपका और साल होगा क्या, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, पच्चीस छः का डेढ़ सौ, ठीक है। और यहाँ पर आपका देखिए यहाँ से कट जाएगा ये बीस, अब बीस छक्का एक सौ बीस, यानी जो बुनकर, बुनकर ने जो है साड़ी एक सौ बीस रुपये खरीदा था। देखिए बुनकर ने एक सौ बीस रुपये की साड़ी खरीदा, ये हमको सीपी पता चल गया है, और एक सौ पचास रुपये की बेच रहा था। लेकिन दुकानदार के लिए जो, ये तो बुनकर के लिए हो गए, ये सीपी किसके लिए, बुनकर के लिए। अब ये दुकानदार क्या है कि दुकानदार ने तो एक सौ पचास रुपये में, मतलब बुनकर ने दुकानदार को बेचा एक सौ पचास रुपये में, इसका मतलब, इसका मतलब सीपी जो हमारा एक सौ पचास रुपया होगा, ये किसका होगा, दुकानदार का होगा, जो दुकान वाले ने खरीदा है ये दुकानदार का होगा सीपी। अब इसने क्या किया, तीस परसेंट लाभ पर एक ग्राहक को बेच दिया। अब ये लाभ तीस परसेंट लाभ पर बेच रहा है ना, तो इसका मतलब कितने में बेचा ये निकाल लेते हैं ग्राहक को। तीस परसेंट का लाभ है ना, एक सौ तीस बटे सौ कर लेंगे, बस सिंपल है, जीरो जीरो काट लेंगे। और यहाँ पर आपका आएगा तेरह पच्चीस पैंसठ और तेरह कम तेरह, तेरह छः उन्नीस, यानी कहने का मतलब एक सौ पंचानवे रुपया में बेच दिया। तो पहले क्या किया, बुनकर ने एक सौ बीस रुपये में साड़ी खरीदा, एक सौ पचास में दुकानदार को बेचा, दुकानदार ने एक सौ पचास में खरीदा, फिर वो ग्राहक को बेच दिया एक सौ पंचानवे में। अब आगे पढ़िए, यहाँ पर लिखा हुआ है यदि बुनकर सीधे ग्राहक को एक सौ अस्सी रुपये में बेच देता है, तो बुनकर जो है एक सौ बीस की खरीदा है, अगर यही एक सौ बीस की चीज़ अगर वो एक सौ अस्सी में सीधे बेच देगा तो सिंपल सी बात है साठ रुपये का प्रॉफिट होगा, बटे में एक सौ बीस आएगा, और यहाँ से अगर आप निकालेंगे तो प्रॉफिट आपका पचास परसेंटेज आएगा। तो पचास परसेंट ये दो विकल्प तो नहीं हो सकते हैं, इन दोनों में पचास है, ये तो आप कर लेंगे, है ना, दोनों में तो पचास पचास दिया है, ये तो आप कर लेंगे, पचास परसेंट तो आपको ऐसे पता चल गया। लेकिन यहाँ पर लिखा हुआ है और आगे क्या, ग्राहक का लाभ रुपए में, तो देखिए ग्राहक का लाभ रुपए में पूछा गया है तो कोई दिक्कत नहीं है, ये एक सौ अस्सी है ना आपका, ये कितना एक सौ अस्सी है, और यहाँ पर कितना है एक सौ पंचानवे ग्राहक को, तो एक सौ अस्सी से एक सौ पंचानवे कितना है अधिक, तो कितना आप कहेंगे पंद्रह रुपये है ना, तो बस आपका विकल्प नंबर यहाँ पर आपका सी नंबर हो जाएगा। देखिए सवाल की बस मेन लैंग्वेज होती है, आप समझ गए तो फिर आपका सवाल लग जाएगा, उम्मीद है समझ गए होंगे। आगे हम बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं।
देखिए बत्तीस नंबर आपसे पूछा गया है, अच्छा सवाल है, इसको देखिए ध्यान से। लिखा हुआ निम्नलिखित तालिका के आधार पर महीनों में उत्पादित पेंचों की संख्या प्रत्येक महीने में उत्पादित पेंचों की औसत संख्या से ज़्यादा थी। कौन सी ज़्यादा थी? तो सबसे पहले ऐसे प्रश्नों को आपको क्या करना है, पहले इनका एवरेज निकालना है। एवरेज कितने, देखिए जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, छः महीना टोटल है ना। इन सबको जोड़िए, इन सबको जोड़ेंगे तो आपका आएगा पंद्रह सौ। कितना आएगा? पंद्रह सौ आएगा। टोटल कितने महीने, छः से भाग कर देंगे तो ये आपका आ गया ढाई सौ, ढाई सौ आ गया ना एवरेज। अब देखिए यहाँ पर प्रत्येक महीने में उत्पादित पेंचों की औसत संख्या ज़्यादा, ढाई सौ देखिए ज़्यादा कहाँ कहाँ पर है, ढाई सौ देखिए ज़्यादा कहाँ कहाँ पर है, आप कहेंगे फरवरी में है, और कहाँ पर है ढाई सौ से ज़्यादा जून में है, फरवरी और जून में है ना, तो विकल्प नंबर आप लगा दीजिए बी नंबर, विकल्प नंबर लगा देंगे बी नंबर। बी नंबर क्या होगा इस प्रश्न का आपका राइट आंसर आपका हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए तैंतीस नंबर बहुत ही आसान सवाल है, कह रहा सरल करिए, सरल करना है तो हमने कई बार बताया, पहले चार बटे आपको अट्ठाईस तो लिखना ही पड़ेगा, भाग को गुणा बना लेंगे ना तो पैंतीस बटे अट्ठाईस लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे एक सौ बारह बटे बीस। देखो जब भी भाग वाले साइन को गुणा में कन्वर्ट करना होता है ना, उसके आगे वाले नंबर को उल्टा लिख देते हैं, ठीक है, ये याद रखिएगा, ये आपका कॉन्सेप्ट होता है। और यहाँ पर काट सकते हैं, देखिए चार एक कम चार, सात सत्ते अट्ठाईस, सात एक कम सात, सात पंद्रह पैंतीस, पाँच एक कम पाँच, पाँच चौके बीस, है ना, और ये सब कट ही रहा है, चार दूनी आठ और चार अट्ठे बत्तीस, ये तो सब कट ही गया, कुछ बचा क्या, एक बचा है, एक आंसर आ रहा है क्या? हाँ बिल्कुल बिल्कुल सही है, एक आंसर आएगा, बस कैलकुलेशन थी और कुछ नहीं। अगला देखते हैं, देखिए ये माध्यिका जो वाला सवाल है ना, ये वाला, ये चौंतीस नंबर है जो हमने प्रैक्टिस सेट नंबर चौदह करवाया था, जो हमने प्रैक्टिस सेट नंबर चौदह करवाया था, प्रैक्टिस सेट नंबर कौन सा, चौदह जो हमने करवाया था, उसमें से क्वेश्चन नंबर आपका था चालीस नंबर। क्वेश्चन नंबर कौन सा था, चालीस, चालीस नंबर भी यही सेम क्वेश्चन था और इसका आंसर आपका कितना आया था, चौदह आया था। पहले संचयी बारंबारता निकालेंगे और फिर आपको कर लेना है। ये कल के प्रैक्टिस सेट पे हमने करवाया था चौदह वाले में, तो चालीस नंबर में है ये सवाल, सेम सवाल है, तो कोई बताने का मतलब है नहीं, प्ले लिस्ट बनी हुई है, सारे वीडियो आपके पड़े हुए हैं, आप बैक जाइए वहाँ पर चालीस नंबर सर्च करिए, आपका प्रश्न यही सेम आ जाएगा, तो कोई मतलब है नहीं, टाइम यहाँ पर बर्बाद नहीं करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं और इसका जवाब दीजिए क्या होगा। पैंतीस नंबर देखिए लिखा हुआ है, यदि किसी कस्बे की जनसंख्या वर्ष 2005 में एक लाख थी, ठीक है, एक लाख थी, और जो कि लगातार तीन वर्षों में ये वृद्धि इतनी इतनी बढ़ रही है, तो पहले कितनी जनसंख्या थी प्रारंभ में। देखिए ऐसे प्रश्नों को देखिए आपको कुछ नहीं मतलब करना है, बहुत ही आसान तरीका है। जो जनसंख्या आपकी दी गई है ना एक लाख, इसको आप ऐसे लिख लीजिए, एक लाख में कितने जीरो बढ़ते हैं, पाँच, पाँच जीरो है ना, ठीक है। अब यहाँ पर बोला है ना कि पाँच परसेंट यानी जितने वृद्धि बोलेगा उसको आपको उस परसेंटेज को आपको सौ में से बढ़ाना है। सौ हमारे पास मान लीजिए इनिशियल है, पहले से रहता है, बीस परसेंट की वृद्धि हो गई एक सौ बीस परसेंट, दस परसेंट कमी हो गई नब्बे परसेंट, ये चीज़ें आपको पता होना चाहिए। तो इसको जोड़िए सौ में से एक सौ पाँच बटे सौ आएगा, एक सौ दस बटे सौ आएगा, एक सौ पंद्रह बटे सौ आएगा। इतना सब आप कर लेंगे, है ना, पाँच दूनी दस, या तो आप ऐसा करिए ये तो आप ऐसा करते, देखो पाँच दूनी ये आप ऐसा करते, इसको मत काटिए, ऐसा करिए, कटने कट ही जाएगा। दो जीरो से दो जीरो आप काट सकते थे, दो जीरो से दो जीरो ये काट सकते थे, है ना, दो जीरो से आपका एक जीरो ये, एक जीरो आपका ये। अब आप कहेंगे यहाँ पर 105 आएगा इंटू हमारा 11 आएगा इंटू 115, है ना, सिर्फ कैलकुलेशन थी और कुछ नहीं, है ना। और देखिए आपको गुणा भी नहीं करना है, इकाई के अंक देखिए पाँच एक कम पाँच पचम पच्चीस, यानी लास्ट में जो भी आंसर होगा ना उसमें पाँच आया होगा, और आप विकल्प देखेंगे ना तो ए नंबर पे आया हुआ है, बाकी आपको कैलकुलेशन करना ही नहीं है। आप इतना बड़ा गुणा कर रहे हैं तो आप फिर मतलब आपको ट्रिक नहीं पता है, ऐसे सवालों में गुणा नहीं किया जाता, बस आपको लास्ट डिजिट देखना है, बस हो गया। कितनी बड़ी कैलकुलेशन को हमने कितनी जल्दी सॉल्व कर दिया, इस तरीके से आपको लगाना था। अगला देखते हैं, देखिए अच्छा सवाल है, ऐसे प्रश्नों को अगर आप ऑप्शन लगा लेंगे ना तो ऑप्शन लगा लेंगे तो और अच्छा रहेगा। बाकी हम बेसिक भी बता देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। बेसिक पहले समझ लो, ऑप्शन से भी लगाया जा सकता है। देखो यहाँ पर लिखा हुआ है ना, दो संख्याओं में से बड़ी संख्या, हमने मान लिया बड़ी संख्या ए है, छोटी संख्या बी है। दो संख्याओं में से बड़ी संख्या का दुगुना, बड़ी संख्या का दुगुना, छोटी संख्या का पाँच गुना, छोटी संख्या का पाँच गुना कितना होगा, पाँच बी होगा, इससे तीन अधिक है, है ना, इससे तीन अधिक है, ये आपने कर लिया। और अगला कंडीशन दिया है फिर से, तथा बड़ी संख्या का चार गुना, बड़ी संख्या का चार गुना, छोटी संख्या के तीन गुने का योग, छोटी संख्या के तीन गुने का योग इकहत्तर है। तो अब आप इसको चाहते तो पहले वाले इक्वेशन को आप क्या लिखेंगे, टू ए माइनस का फाइव बी बराबर तीन, इसमें चाहो तो दो से गुणा और कर लीजिए, तो दो से गुणा कर लेंगे ना तो यहाँ पर फोर ए आ जाएगा, दो पंचे दस बी आएगा और दो तीन का छः। ये नीचे वाला हमारा कितना था, फोर ए था प्लस का थ्री बी था, बराबर आपका इकहत्तर था। काट लेंगे, माइनस करने पे होगा ना, ये कट गया, दस तीन कितना होता है तेरह, माइनस का तेरह बी, ये आएगा आपका, ये कितना आएगा ग्यारह में छः गया पाँच, यहाँ पर माइनस, यानी बी बराबर आपका पाँच आ गया, बी बराबर आपका पाँच, यानी यहाँ पर आपकी बी बराबर पाँच। देखिए यानी ये वाली छोटी भुजा पाँच होगी, तो पाँच आप देखेंगे ना सिर्फ एक ही ऑप्शन में दिया गया सी में, है ना, चौदह पाँच तो यही हो गया। ये तो आपके पास एक जनरल तरीका है, अगर ऑप्शन से लगाते बड़ी संख्या का दुगना, यानी देखिए यहाँ पर बड़ी संख्या यानी चौदह लेंगे, चौदह का दुगना करेंगे ना तो अट्ठाईस आएगा कि नहीं आएगा, और छोटी संख्या का पाँच गुना यानी पचों पच्चीस, पच्चीस में से तीन जोड़ेंगे ना तो भी अट्ठाईस ही आएगा, तो बराबर हो गया कि नहीं हो गया। तो कहने का मतलब आप ऑप्शन से लगा लेते जल्दी लग जाता, ऐसे लगाना इस तरीके से भी आप लगा सकते हैं। देखिए अच्छे अच्छे सवाल हैं और आपके पेपर में ऐसे ही सवाल आने के चांस ज़्यादा रहेंगे। अगला सवाल देखिए सैंतीस नंबर, एक मासिक परीक्षा में सोलह विद्यार्थियों के गणित में प्राप्तांक दिए गए हैं, बहुलक, बहुलक क्या होता है, बहुलक हमने कई बार बताया है, जो अंक सबसे ज़्यादा बार आता है वही बहुलक होता है। और इसमें से आप देखेंगे ना पाँच जो है कई बार आया है, लगभग कितनी बार है, चार बार आया, मैक्सिमम यही है, तो बस पाँच इसका आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं अड़तीस नंबर, लिखा हुआ है एक आयताकार बाग जिसकी लंबाई उसकी चौड़ाई से चार मीटर अधिक है, अर्ध परिमाप दिया गया है। देखो सबसे पहले आयत आप जानते ही होंगे, आयत इस तरीके से आपका बनता है, ये आयत मान लेते हैं, है ना, ये आयत है आपका।
आयत में ये लंबाई होती है, चौड़ाई होती है, ये जानते ही होंगे आप सभी लोग। बोला है कि जिसकी लंबाई जो है उसकी चौड़ाई से, चौड़ाई से क्या है, चार मीटर आपकी अधिक है, यानी एल बराबर बी प्लस चार। अर्ध परिमाप क्या होता है, एल प्लस बी होता है। अर्ध परिमाप आपका दिया गया है छत्तीस दिया गया है, ठीक है ना। अब आप ऐसा करिए, ये जो एल की वैल्यू है ना बी प्लस फोर यहीं पर रख लीजिए, तो बी प्लस फोर यहाँ रखेंगे, बी प्लस फोर, अब प्लस का बी आपका है ही, बराबर आपका है छत्तीस, है ना। यहाँ पर आप कर सकते हैं इस तरीके से, तो यहाँ पर आपका आ जाएगा ये, तो फिर आप बी का रख लेते तो एल निकल रहा था सीधे, एल पूछ रहा था, चलो कोई दिक्कत नहीं है, कोई भी किसी भी प्रकार तरीके लगा सकते हैं। तो यहाँ पर टू बी बराबर छत्तीस में से चार घटाएंगे बत्तीस आएगा, तो बी बराबर हमारा कितना आ जाएगा, सोलह। बी बराबर सोलह आ गया हमारा, है ना। बी बराबर सोलह, छत्तीस में सोलह घटाएंगे ना तो एल हमारा कितना रहा होगा, बीस मीटर। एल हमारा कितना रहा होगा, बीस मीटर। तो इस तरीके से लगा सकते थे, सिंपल प्रश्न था, ज़्यादा आपको इसमें दिमाग नहीं लगाना था। आगे बढ़ते हैं, ये इतना आसान सवाल है कि आप उम्मीद नहीं कर सकते हैं। त्रिज्या दो बार गोले की त्रिज्या बढ़ाना है, त्रिज्या यानी स्क्वायर होता है ना गोले की त्रिज्या में, इसका जब क्षेत्रफल निकालते हैं गोले का क्या होता है, चार बटा तीन, पचास परसेंट की वृद्धि हो रही है ना, पचास परसेंट की गोले की त्रिज्या में वृद्धि की जाए। क्षेत्रफल पूछा, अच्छा क्षेत्रफल में four, four pi R square होता है, कोई दिक्कत नहीं क्षेत्रफल, तो दो बार बढ़ा लीजिए, यानी सक्सेसिव लगाना है पचास प्लस पचास, अब प्लस पचास गुणे पचास बटे सौ, x plus y plus x y गुणे सौ वाला फार्मूला आपको बताया था ना, परसेंटेज वही लगाना है। तो यहाँ पर जीरो जीरो काटेंगे, एक सौ पच्चीस परसेंट हो गया, विकल्प नंबर आपका बी हो जाएगा। अगला देखते हैं, लिखा हुआ है किसी बंटन का बहुलक ज्ञात किया जाता है। इतना आसान प्रश्न है आया चित्र द्वारा, ये भी कल का प्रश्न है, कल के वीडियो पे कराया था, रिपीटेड प्रश्न है आपका। अगला देखते हैं, किसी त्रिभुज में दो भुजाओं की लंबाइयों को योग सदैव तीसरी भुजा से बड़ा होता है, ये भी हमने कल कराया था, है ना, ये भी हमने कराया है। हमेशा याद रखिएगा किसी भी त्रिभुज में दो भुजाओं का लंबाइयों का योग हमेशा तीसरी भुजा से बड़ा आपका होता है। अगला देखते हैं बयालीस नंबर, देखिए लिखा हुआ है यदि two x square plus seven x minus four बराबर जीरो के मूल अल्फा बीटा हैं तो वो समीकरण क्या होगा जब इसके मूल ये होंगे। तो ये समीकरण के लिए आपको स्टैंडर्ड समीकरण आपको पता होना चाहिए। जब ये मूल अल्फा स्क्वायर बीटा स्क्वायर होंगे तो इसका समीकरण आपका बनेगा अल्फा स्क्वायर मूलों का योग होता है ना इंटू एक्स होता है, अब प्लस मूलों का गुणनफल होता है अल्फा स्क्वायर बीटा स्क्वायर। ये दोस्तों आपका स्टैंडर्ड जो आपका समीकरण है ना, चलिए गायब हो गया, कोई बात नहीं, यहाँ पर लिख देते हैं फिर से x square minus alpha square plus beta square x अब plus alpha square beta square बराबर जीरो। ये आपका स्टैंडर्ड समीकरण है। अब इसमें से आपको अल्फा स्क्वायर बीटा स्क्वायर पता होना चाहिए, alpha square plus beta square, alpha square beta square, ये दोनों पता होंगे ना, यहाँ पर रख देंगे आपका आंसर आ जाएगा। तो देखिए सबसे पहले आपको कैसे निकालना, इससे पहले निकालते हैं अल्फा प्लस बीटा दिया है ना, हम आपसे कहेंगे अल्फा प्लस बीटा क्या होगा, तो आप कहेंगे माइनस का बी अपान होता है, तो माइनस का सेवन अपान टू आपका हो जाएगा।
अल्फ़ा इंटू बीटा आपसे कहेंगे तो कितना आएगा, आप कहेंगे सी अपान होता है, तो माइनस का चार अपान दो, यानी माइनस को दो आ जाएगा। कितना आएगा, माइनस को दो आएगा, ठीक है ना, अल्फ़ा इंटू बीटा। अब आप ऐसा करिए, स्क्वायर लाना, इसका स्क्वायर करिए दोनों तरफ, इसका स्क्वायर पहले वाले करेंगे ना तो ये आपका कितना आ जाएगा, अल्फ़ा स्क्वायर प्लस का बीटा स्क्वायर प्लस का टू अल्फ़ा बीटा बराबर सात का स्क्वायर करेंगे, सात सत्ते उनचास, दो दूनी चार, यानी उनचास बटे चार आएगा। और अल्फ़ा बीटा की वैल्यू यहाँ पर पता है कितनी है, माइनस को दो है ना, तो ये उधर जाएगा तो ऐड हो जाएगा, माइनस को दो उधर जाएगा तो ऐड हो जाएगा, यानी अल्फ़ा स्क्वायर अब प्लस का बीटा स्क्वायर बराबर माइनस दो दूनी चार होगा ना, तो चार उधर ऐड होगा, यानी उनचास बटे चार अब प्लस का चार, ये आपका आएगा। इसको अभी आपको सॉल्व करना होगा, है ना, इसको क्या करना होगा, आपको सॉल्व करना होगा। तो यहाँ पर देखिए अल्फ़ा स्क्वायर और बीटा स्क्वायर देखिए कितना आपका आएगा, उनचास बटे चार था ना, तो दो दूनी चार, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, इसको आप सॉल्व कर लेंगे तो उनचास और यहाँ पर कितना है उनचास, ठीक तो है, उनचास और सोलह, उनचास सोलह कितना होता है पैंसठ, पैंसठ बटे चार आएगा। यानी दोस्तों ये आपका आ जाएगा पैंसठ बटे चार, कितना आएगा पैंसठ बटे चार आएगा। तो बस यहाँ पर रख लीजिए एक्स स्क्वायर माइनस पैंसठ बटे चार x plus alpha square beta square, यहाँ पर देखिए यहाँ पर अल्फा बीटा हमको पता था माइनस का दो था, लेकिन जब स्क्वायर करेंगे ना तो ये चार हो जाएगा बराबर आपका जीरो। अब यहाँ पर इसका मल्टीप्लाई देखिए इसमें हो जाएगा ना, एलसीएम अगर मान लो लेते हैं एक तरीके से, एग्जाम्पल आपको बता रहे हैं, तो फिर एलसीएम अगर मान लेंगे चार तो चार तो यहाँ जीरो सात गुणा हो जाएगा, तो राइट साइड पे तो जीरो ही रहेगा, तो ऊपर हमारा क्या बनेगा फोर एक्स स्क्वायर माइनस का पैंसठ एक्स है, अब प्लस का चार है ना, प्लस का कितना आएगा, प्लस का चार चौको सोलह, अच्छा चार से गुणा भी तो होगा, ठीक है, यहाँ पर प्लस का सोलह आएगा बराबर जीरो। कहाँ पे लिखा हुआ है, विकल्प नंबर आपका सी हो जाएगा, है ना, विकल्प नंबर सी नंबर क्या होगा आपका, राइट आंसर आपका हो जाएगा। इस तरीके से आपको लगाना था, समझा रहे हैं इसलिए समय लिए, बाकी आपको एग्जाम में तेजी से लगाना है। अगला देखते हैं, देखिए एक हमारा पाई चार्ट का सवाल है, बहुत ही आसान है, कैसे लगाएंगे देखिए, यहाँ पर पहले क्वेश्चन को पढ़िए ध्यान से, फिर लगाते हैं। देखिए लिखा हुआ है ना वायलिन, वायलिन आपका कहाँ, ये सोलह परसेंट है, इसी का पूछा गया है कि डिग्री में बताना है। तो देखिए यहाँ पर पूरी वैल्यू परसेंटेज में दी गई है, तो हंड्रेड परसेंट आपका पूरा परसेंटेज में होगा, यही आपका डिग्री बनाएगा तीन सौ साठ, यानी हम ये कह सकते हैं कि हंड्रेड परसेंट बराबर आपका तीन सौ साठ डिग्री के होता है, है ना। और यहाँ से आपसे पूछा गया सोलह डिग्री कितना होगा, सोलह परसेंट कितना होगा, तो तीन सौ साठ बटे सौ गुणे सोलह कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। जीरो जीरो काटिए, और यहाँ पर आप काटेंगे ना कितना आएगा, दो पंचे दस, दो अट्ठे सोलह, पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच दूनी दस, आठ दूनी सोलह, आठ सत्ते छप्पन, छप्पन एक सत्तावन, सत्तावन दशमलव छः डिग्री आएगा। विकल्प नंबर आपका, विकल्प नंबर आपका क्या होगा, सी नंबर। तो देखिए जब भी आपके पाई चार्ट के सवाल हो, बस ये आपको रिलेशन पता होना चाहिए, हंड्रेड परसेंट तीन सौ साठ डिग्री बराबर होता है, जितना दिया हो ये तो पहले आपको पता ही होगा, ये निकालना है, इसका भाग देंगे, सोलह से गुणा कर देंगे, आपका आंसर आ जाएगा।
देखिए चवालीस नंबर आसान सवाल है, लिखा हुआ है प्रेक्षणों का माध्य नौ है, अंतिम तीन का क्या होगा? तो पहले सबको पहले क्या करो, इनको पहले निकाल लो, है ना। तो कितने नंबर हैं, एक ये एक दो तीन चार पाँच है, है ना। टोटल कितने हमारे पास, पाँच हैं, ठीक है ना, पाँच है, कोई दिक्कत नहीं, इनको आप पहले जोड़िए। तो एक्स एक्स कितना, दो एक्स तीन एक्स चार एक्स पाँच एक्स, पाँच एक्स इधर जोड़ेंगे, तीन पाँच तीन आठ सात पंद्रह चौबीस पच्चीस, पच्चीस आएगा। यानी ये हम कह सकते हैं पाँच एक्स अब प्लस पच्चीस, अब बटे में कितना रहेगा पाँच बराबर यही माध्य नौ दिया गया है। तो हम ये कह सकते हैं कि पाँच एक्स प्लस पच्चीस बराबर पैंतालीस आपका आ जाएगा ना, ये पैंतालीस, पैंतालीस में से पच्चीस घटाएंगे बीस आएगा, यानी एक्स बराबर आपका चार आ गया। एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, चार। एक्स की वैल्यू हमको पता चल गई ना, चार है, बस हो गया हमारा काम। लास्ट के तीन पूछा गया है, तो लास्ट के तीन ये, यानी पाँच चार कितना होगा नौ, और चार इसमें भी जोड़ेंगे, नौ आठ कितना होता है सत्रह, नौ नौ कितना होता है अठारह, है ना, यही तो होगा नौ नौ। अंतिम तीन प्रेक्षणों का माध्य पूछा गया है, अंतिम तीन तो आपके यही तो है, सही तो है। यहाँ पर चार आया ना, पाँच चार नौ, अच्छा आठ चार बारह होगा, ठीक ठीक, यहाँ बारह होगा, एक मिनट गड़बड़ हो गया, चार जोड़ा है ना, आठ में चार जोड़ेंगे बारह आएगा, और नौ में चार जोड़ेंगे तेरह आएगा, है ना, तीन है, तीन से भाग कर देंगे तो चौंतीस बटे तीन आएगा। चौंतीस बटे तीन कहाँ लिखा हुआ है, विकल्प नंबर डी, ठीक है ना। तो पहले क्या करना है आपको, एक्स की वैल्यू निकालना है, और ये एक्स प्लस पाँच, एक्स प्लस आठ, एक्स प्लस नौ लिखा हुआ है ना, इनमें से चार चार जोड़ेंगे ना तो आपका नौ बारह तेरह ही तो आएगा। बस आपको तीन से भाग कर देना है, तीन का पूछा है, आंसर आपका निकल आएगा। आगे बढ़ते हैं, लिखा हुआ है किसी उत्पाद की बिक्री पर हुआ लाभ पच्चीस परसेंट है, क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य के मानों को बदल दिया जाता है। मान लेते हैं पहले सीपी सौ था, एसपी में एक सौ पच्चीस में बेच रहे थे, पच्चीस चौको सौ, पच्चीस पंच एक सौ पच्चीस। अब इंटरचेंज कर लो, अब पाँच हो गए या चार हो गया, पाँच की चीज़ चार में बेचोगे एक का हानि होगा, अब बटे कितना आएगा पाँच इंटू सौ। बस सिंपल सवाल था, तो बीस परसेंट की हानि होगी, विकल्प नंबर सी। अगला सवाल देखते हैं, छियालीस नंबर देखिए, लिखा हुआ है यदि ए का पाँच परसेंट बी का चार परसेंट, देखिए आसान सवाल है, ए का कितना है पाँच परसेंट, बटे में सौ मत लिखिए, ऐसे रहने दीजिए, नहीं तो फिर आपका टाइम लगेगा। बी का चार परसेंट बराबर दो बटा तीन है, ए का छः परसेंट है और प्लस बी का आठ परसेंट है। आपको क्या करना है, पहले तीन का मल्टीप्लाई इधर कर लेंगे ना, दो का इसमें कर देंगे, तीन का करेंगे तीन पचे पंद्रह, पंद्रह होगा ना, यानी आप ऐसे लिख सकते हैं पंद्रह ए इंटू पंद्रह परसेंट बी इंटू तीन चौको बारह, तीन बी बी में मत करिएगा, ए ए बी सी डी वही रहेगा जो भी लिखे रहते हैं, यहाँ नंबर में किया जाता है, तीन चौको बारह परसेंट, यहाँ पर कितना आएगा ए इंटू दो छः का बारह परसेंट, अब बी इंटू सोलह परसेंट।
परसेंटेज चाहे तो दोनों तरफ है, कॉमन ले लेंगे, हट ही जाएगा, तो परसेंटेज का कोई काम ही नहीं है, परसेंटेज का कोई काम ही नहीं है, है ना, परसेंटेज सब हटा दो, इसको इधर ले आओ, तो ए पंद्रह ए में से बारह ही घटाएंगे ना तो कितना आएगा आपका, थ्री ए, है ना, थ्री ए आएगा। और यहाँ पर सोलह बी है ना, सोलह बी में बारह बी घटाएंगे ना, चार बी आएगा, बस हो गया। तो ए और बी का रेशियो बनाना है तो ए बटे बी लिखेंगे और यहाँ चार बटा तीन, चार अनुपात तीन कहाँ है, विकल्प नंबर बी, है ना। कुछ नहीं था, बस कैलकुलेशन थी और कुछ नहीं। यहाँ पर राइट आंसर आपका चार अनुपात तीन हो जाएगा। अगला देखते हैं, देखिए लासा मासा का सवाल है हमारा। यहाँ पर बोला गया है फ्रैक्शन का सवाल है, पूछा गया मासा बताइए, है ना, मासा ज्ञात करना है। तो मासा वाले हमने बताया आपको कि जब भी अंश और हर के मासा वाले होते हैं ना, तो ऊपर वाले का मासा निकालेंगे, नीचे वाले का लासा निकालेंगे। तो छत्तीस अड़तालीस बहत्तर का मासा निकालेंगे तो कितना आएगा, बारह आएगा। और हम पचहत्तर, नीचे क्या है, पचहत्तर है, पचास है और तीस है, इनका अगर लासा निकालेंगे तो आपका आएगा डेढ़ सौ। कितना आएगा दोस्तों, डेढ़ सौ आएगा। बस बारह बटे डेढ़ सौ हो गया ना, काटिए मत, बस यहीं से आपका आंसर आ जाएगा। यहीं से आपका क्या होगा, आंसर आपका आ जाएगा, बस हो गया, है ना, सिंपल था। विकल्प नंबर डी होगा राइट आंसर। अगला देखते हैं, अगला सवाल देखते हैं अड़तालीस नंबर। देखिए ये जो सवाल कराने जा रहे हैं इसको वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट समझिए, है ना। ये इतना अच्छा सवाल है कि एग्जाम में अगर जिसे कॉन्सेप्ट नहीं पता है ना, कॉन्सेप्ट तो हम आपको बताएंगे नहीं पूरा डिटेल में कैसे होता है, हालांकि आपको लॉजिक बता दे रहे हैं कैसे आपको लगाना है पेपर में। जब भी प्रश्न कहे कि किसी संख्या को किसी भाजक द्वारा विभाजित करने पर शेषफल आ रहा है, फिर उसी संख्या के दुगने को उसी भाजक के द्वारा विभाजित करते हैं शेषफल। कहने का मतलब भाजक से दो बार विभाजित करवाएगा, दो ही शेषफल आपको देगा। फिर पूछेगा भाजक क्या है, तो देखिए याद रखिएगा यहाँ दुगना कह दिया है ना, दुगना, तो जो पहला वाला शेषफल है ना उसको दुगना कर दीजिएगा। चौबीस का दुगना कितना होता है, अड़तालीस होता है। पहला वाला शेषफल जो बाद में लिखा था वो कितना आ रहा था, पंद्रह। इन्हीं दोनों का अंतर ले लीजिएगा, आपका आंसर आ जाएगा। ये आपकी लॉजिक ट्रिक होती है, याद रखिएगा। अगर यहाँ तिगुना कह दिया होता तो चौबीस का तीन गुना करते बहत्तर, है ना, याद रखिएगा चौबीस का तीन गुना करेंगे बहत्तर। अगर ये दुगना तिगुना कुछ ना कहता तो सीधे हम चौबीस में से पंद्रह घटा लेते तो आंसर आपका आ जाता। तो बस इतना याद रखिए, जो कंडीशन में बाद में दुगुना तिगुना चार गुना कुछ भी कहें, पहले वाले शेषफल को पकड़िए, उसको दुगुना तिगुना करके दूसरे वाले साथ डिफरेंस ले लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। ये आपका लॉजिक होती है और यहाँ पर आंसर आपका देते हैं। बाकी इसके बेसिक के कॉन्सेप्ट में मत जाइए क्योंकि उसमें बहुत टाइम बर्बाद होगा और वैसे भी आपको वैसे लगाना है नहीं, आपको हमने लॉजिक बता दिया कैसे आपको लगाना है। आसान सवाल है, पाँच परसेंट की वृद्धि की जाती है क्षेत्रफल में, सक्सेसिव लगा सकते हैं x plus y plus x y बटे सौ, तो कोई दिक्कत नहीं है। पाँच प्लस पाँच दस, दस और करेंगे ना तो टेन पॉइंट टू फाइव ही परसेंट आएगा, है ना। Ten point two five percent आप ऐसे भी लगा सकते हैं, मुजबानी लगा सकते हैं, कोई इसमें दिक्कत की बात नहीं है। चलिए लास्ट सवाल है हमारा ये पचास नंबर, अच्छा सवाल है। देखिए लिखा हुआ है सम चतुर्भुज की एक भुजा की लंबाई सत्रह बटा तीन सेंटीमीटर है और इसका एक विकर्ण सोलह बटा तीन सेंटीमीटर है, दूसरे विकर्ण की लंबाई क्या होगी। तो देखिए सम चतुर्भुज पहले तो आप देख लीजिए इस तरीके से आपका बनता है। ये क्या है आपका सम चतुर्भुज, भुजाएं तो इनकी सबकी बराबर होती हैं, विकर्ण लेकिन बराबर आपके नहीं होते, समद्विभाज्य जरूर करते हैं। तो यहाँ पर एक लंबाई आपकी दी गई है, तो इसमें तो एक लंबाई क्या, सभी की लंबाई सत्रह बट्टे तीन ही होगी, है ना, सत्रह बट्टे तीन ही होगी। देखिए इसका अब विकर्ण ये डी वन होता है, ये डी टू है मान लेते हैं। देखिए इसका एक फार्मूला होता है, सीधे आप फार्मूले से लगाइए। फार्मूला आपका क्या होता है, देखिए यहाँ पर लिख दे रहे हैं, D one square plus D two square बराबर आपका फोर ए स्क्वायर होता है। ए क्या होती है, भुजा होती है। आप इसी से लगा लीजिए, एक विकर्ण दिया गया है, सोलह का स्क्वायर करेंगे कितना आएगा, है ना, एक विकर्ण आपका दिया गया है ना, इसमें एक विकर्ण आपका दिया गया है, तो सोलह, सोलह बट्टे तीन है, हाँ ठीक है, सोलह बट्टा तीन है, D one square plus D two square ये आपका होता है, ठीक है। तो उनमें से एक विकर्ण दिया गया है, तो हमने मान लिया सोलह बटा तीन का स्क्वायर। दूसरा विकर्ण की लंबाई पूछा गया है फोर इंटू ए स्क्वायर, एक मतलब भुजा जो दी गई थी, सत्रह के स्क्वायर करेंगे दो सौ नवासी आएगा, तीन के स्क्वायर करेंगे नौ आएगा, चार गुणे दो सौ नवासी आएगा कि नहीं आएगा, इसका वर्ग करेंगे दो छप्पन, कितना आएगा दो सौ छप्पन, दो छप्पन बटे कितना आएगा आपका नौ आएगा, ठीक है ना, दो छप्पन बटे कितना आएगा आपका नौ। पहले यहाँ पर इसके देखिए इसको गुणा कर लीजिए, है ना, इसको गुणा करेंगे ना, चार नहीं है छत्तीस और कितना आएगा कर लेते हैं, चार नहीं है छत्तीस, चार अट्ठे कितना होता है बत्तीस, बत्तीस और तीन कितना होगा पैंतीस, चार नहीं है छत्तीस, चार अट्ठे बत्तीस, तीन पैंतीस, चार दूनी आठ, तीन ग्यारह, यानी ग्यारह छप्पन बटे नौ आएगा। माइनस करेंगे ना, सोलह के स्क्वायर क्या होता है दो सौ छप्पन और तीन के स्क्वायर नौ, दोनों के डिनोमिनेटर सेम है, ग्यारह छप्पन में दो छप्पन माइनस करेंगे नौ सौ आएगा, नौ सौ बटे नौ, नौ सौ बटे नौ का मतलब कितना होता है सौ, यानी सौ आएगा, यानी हम ये कह सकते हैं डी टू स्क्वायर बराबर आपका सौ आएगा, तो डी टू बराबर कितना आ जाएगा दस, यानी विकर्ण की लंबाई कितनी आएगी दस सेंटीमीटर। तो विकल्प नंबर आपका सी नंबर राइट। किसी भी प्रश्न में डाउट हो तो जरूर पूछ लीजिएगा। अब वीडियो को देखिए, जितने भी आपके मित्र हों उनको लाइक शेयर करिए, सब्सक्राइब करवाइए, क्योंकि यहाँ पर देखिए मेहनत आपके लिए कर रहे हैं तो।